Hello everybody, I hope आप सब हेल्दी होंगे। मैं हूं आपकी biology educator Shivani ma'am. Welcome back to Magnet Brains, जो आपको प्रोवाइड कराता है किंडरगार्टन टू क्लास ट्वेल्थ हर क्लास हर सब्जेक्ट की क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री। जी हाँ, आपने सही सुना, Magnet Brains प्रोवाइड कराता है अनपेड सब्सक्रिप्शन। आपको किसी भी क्लास किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए कोई भी पेड सब्सक्रिप्शन लेने की जरूरत नहीं है, चाहे वो cbsE बोर्ड हो, यूपी बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो या एमपी बोर्ड हो। आपको हर क्लास हर सब्जेक्ट के टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशंस मिलेंगे, साथ में मिलेंगे ढेर सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस। इतना ही नहीं, आप अवेल कर सकते हैं E-Notes एंड E-book, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। आज की वीडियो है हमारी class 11th biology और इसमें हम करेंगे चैप्टर नंबर 4 animal kingdom के अंदर भी phylum annelida. चलिए, तो ये वही फाइलम है जिसमें प्रेजेंट होते हैं आपके बहुत प्यारे से क्या दोस्त, फार्मर फ्रेंड, जिसे हम अर्थवॉर्म कहते हैं। अगर अभी तक आपने एस्केलमिन्थ्स वाली वीडियो, आपने Platyhelminthes, Ctenophora, phylum Coelenterata, Porifera and animal का क्लासिफिकेशन, बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन वाली वीडियोस नहीं देखी है तो प्लीज़ मैं आपको ये प्रेफर करूंगी कि आप लाइन से सारी वीडियोस देखिए, तभी लिंक अच्छे से बैठेगा और ये जो चैप्टर है आपका बहुत अच्छा हो जाएगा। चलिए तो आगे बढ़े, आप अपने आप आंसर करने लगोगे कि कैसे कैसे इवोल्यूशन हुआ है। अब देखिए क्या बोल रहे हैं, पहला पॉइंट है दे मे बी एक्वाटिक, है ना, इसका मतलब इनका जो हैबिटेट है वो क्या है, पानी है, मतलब ये पानी में रहते हैं। अब कौन सा पानी, फ्रेश वाटर या मेराइन, तो दोनों में रहते हैं, ये फ्रेश वाटर में भी रहते हैं एंड मेराइन वाटर में भी रहते हैं। फिर बात करते हैं ये टेरेस्ट्रियल, मतलब जमीन पर भी रहते हैं, फ्री लिविंग है मतलब इंडिपेंडेंट है, ठीक है, किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म पर डिपेंड नहीं, किसी दूसरे और एनिमल पर डिपेंड नहीं है, इनका फ्री एग्जिस्टेंस है, ठीक है। चलिए फिर एंड समटाइम्स पैरासिटिक, कुछ टाइम ये क्या है, पैरासिटिक है, जैसे कि हम बात करते हैं लीच की, ठीक है, ब्लड सकिंग लीच जो कि एक पैरासाइट है, ठीक है, एक्टो पैरासाइट है। चलिए they exhibit organ system level of organisation, ठीक है, मतलब annelida फाइलम जो फाइलम है उसमें क्या प्रेजेंट होता है, organ system level of organisation. Obvious सी बात है, इससे पहले वाला फाइलम मतलब एस्केलमिन्थ, उसमें organ system level of organisation था, तो यहाँ पर भी क्या होगा, डेवलप्ड वन, जो कि क्या है, organ system level of organisation. मतलब यहाँ पर अब सिर्फ एक ऑर्गन कुछ पर्टिकुलर फंक्शन को परफॉर्म नहीं करेगा, एक से ज्यादा ऑर्गन जो है कोऑर्डिनेट कर कर, ठीक है, कोऑर्डिनेशन होगा उनके बीच में और एक पर्टिकुलर फंक्शन को परफॉर्म करेंगे। क्या क्लियर है? चलिए, जिससे हमने क्या बोला, organ system level of organisation. अब बात करते हैं सिमेट्री की, तो उसमें कौन सी सिमेट्री पाई जाती है, बायलेटरल सिमेट्री। क्या पाई जाती है, बायलेटरल सिमेट्री। तो देखिए पहला क्या है, ये एक्वाटिक होते हैं, एक्वाटिक में भी मेराइन और फ्रेश वाटर, ये टेरेस्ट्रियल भी हो सकते हैं, ठीक है, मतलब इनका जो हैबिटेट है वो टेरेस्ट्रियल लैंड है और क्या है, फ्री लिविंग भी है और ये कुछ टाइम सम टाइम ये क्या होते हैं, पैरासाइट भी होते हैं, जैसे कि ब्लड सकिंग लीच जो कि क्या है, एक्टोपैरासाइट है। ठीक है, आ, मैं आपको बताती हूँ ब्लड सकिंग लीच, जैसे कि इसकी तो बहुत ज़्यादा थेरेपीज भी चलती है। ठीक है, क्या करा जाता है, जो लीच है उसको बॉडी पर क्या कर दिया जाता है, अटैच कर दिया जाता है। ठीक है, अब उसके पास सकर्स होते हैं, उसकी मदद से वो क्या होते हैं, बॉडी पर अटैच हो जाती है और बॉडी को अच्छे से पकड़ लेती है। अब वहां पर जो ब्लड होगा उस ब्लड को सक कर लेती है। ठीक है, क्योंकि ये पैरासाइट है तो एक्टोपैरासाइट है, क्योंकि ये बॉडी के ऊपर रह रही है और वहां से क्या करेगी, ब्लड को सक कर लेगी। मैम हम ऐसा क्यों करा रहे हैं, हाँ हम हम क्यों चाहेंगे कि हमारा ब्लड को ये सक करे? क्या होता है, कई बार जो ब्लड है, खराब ब्लड वहां पर क्या हो जाता है, इकट्ठा हो जाता है, क्लॉट्स बन जाते हैं। ठीक है, तो उस टाइम पे ये थेरेपी यूज कर ली जाती है। वहां पर क्या करते हैं, उस क्लॉट को जो ये क्या करती है, बस्ट करती है और वो गंदे खून को वहां से क्या कर लेती है, सक कर लेती है। क्या क्लियर है? चलिए तो अब नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, इनकी सिमेट्री की बात करेंगे तो ये क्या होती है, बायलैटरल सिमेट्री। क्या होती है, bilateral symmetry. Organ system level of organisation होता है। हम अब जर्म लेयर की बात करते हैं तो यहाँ पर तीन जर्म लेयर होती है और इस कंडीशन को हम क्या कहते हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन। क्या बोलते हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन। तो यहाँ पर क्या होती है, तीन जर्म लेयर होती है। सबसे आउटर वाली को हम क्या बोलेंगे, एक्टोडर्म, मिडिल वाली को हम मीजोडर्म कहेंगे और सबसे अंदर वाली जर्म लेयर को हम क्या कहेंगे, एंडोडर्म। तो यहाँ पर कितनी जर्म लेयर पाई जाएगी, यहाँ पर पाई जाएगी तीन जर्म लेयर। ठीक है, कौन कौन सी जल्दी बताइए, आउटर, मिडिल, थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, आउटर, मिडिल और इनर। ठीक है, आउटर को हम क्या कहते हैं, आउटर को हम बोलते हैं एक्टोडर्म। क्या बोलते हैं, एक्टोडर्म। मिडिल को हम क्या कहते हैं, मीजोडर्म। क्या कहते हैं, मीजोडर्म। और इनर वाले को हम क्या बोलते हैं, एंडोडर्म। क्या कहते हैं, एंडोडर्म। क्या क्लियर है? तो एक्टोडर्म, मीजोडर्म एंड एंडोडर्म, ये तीनों क्या है, जर्म लेयर है। ठीक है, आ, उसके बाद मेटामेरिकली सेगमेंटेड एंड, है ना। अब मेटामेरिकली सेगमेंटेड का मतलब क्या होता है, यहाँ पर क्या प्रेजेंट होता है, सेगमेंटेशन प्रेजेंट होता है। मतलब इसकी जो बॉडी है इंटरनली और एक्सटर्नली सेगमेंट्स में डिवाइड है। किसमें डिवाइड है, सेगमेंट्स में डिवाइड है। क्या क्लियर है? पक्का। जैसे कि अर्थवॉर्म में आप देखोगे, जो अर्थवॉर्म है उसकी बॉडी पर इस टाइप का स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है, तो उसके बॉडी के ऊपर ऐसी रिंग्स बनी होती है। क्या बनी होती है? रिंग्स बनी होती है। मतलब ये क्या है? सेगमेंट्स है। इस बॉडी के जो इसकी बॉडी है वो डिवाइड कर दी गई है किसमें? सेगमेंट में। ये सिर्फ आपको बाहर से नहीं दिख रहा है, अंदर भी ऐसे सेगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं जिसमें ऑर्गन प्लेस होते हैं। क्लियर है? इसे हम क्या बोलते हैं? सेगमेंटेशन या मेटामेरिकली सेगमेंटेड बॉडी या मेटामर्स। ठीक है, तो इन सेगमेंटेशन को हम क्या बोलते हैं? मेटामर्स। ठीक है, इस बॉडी को क्या बोलते हैं? मेटामेरिकली सेगमेंटेड बॉडी, और इस प्रोसेस को सेगमेंटेशन या मेटामर्स कहते हैं। ठीक है, क्लियर है? तो यहाँ पर इन्होंने क्या बोला? सेगमेंटेड एंड सीलोमेट। ठीक है, ये क्या है? सीलोमेट एनिमल्स है। मतलब यहाँ पर मीजोडर्म जो है आउटर तरफ किसको कवर कर रही है बताइए? आपकी एक्टोडर्म लेयर को, और इनर तरफ किसको कवर कर रही है? एंडोडर्म को। और एक्टो जो आपकी दो मीजोडर्म है उनके बीच में क्या है? दोनों तरफ स्पेस प्रेजेंट है, जिसे हम क्या बोलते हैं? जल्दी बताइए, सीलोम कहते हैं। क्लियर है? तो यहाँ पर क्या पाया जाता है? सीलोम पाया जाता है, इसलिए इन एनिमल को हम क्या बोलते हैं? सीलोमेट। क्या बोलते हैं? सीलोमेट। क्लियर है? फिर बात करते हैं their body surface is distinctly marked out into segments और मेटामर्स। मतलब वही बात कि यहाँ पर क्या प्रेजेंट होता है? सेगमेंटेशन प्रेजेंट होता है। क्लियर है? चलिए, and hence the phylum name Annelida, Latin annulus मतलब लिटिल रिंग। ठीक है, तो जो annelida है ये शब्द कहाँ से आया है? लैटिन से। ठीक है, लैटिन में लैटिन जो शब्द है उसमें एन्युलस का मतलब क्या होता है? लिटिल रिंग। ठीक है, क्यों बोला गया इसका नाम annelida क्यों रखा गया? क्योंकि इन एनिमल की बॉडी के ऊपर है ना, बॉडी में क्या आपको रिंग्स देखने को मिलती है, छोटी छोटी सी रिंग्स देखने को मिलती है, इसलिए इस फाइलम का नाम रखा गया annelida. क्या क्लियर है? जल्दी बताइए, क्या इतना क्लियर हुआ? तो इतना समझ में आया? जल्दी से पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए तो हम आगे बढ़ें। ओके, इधर खड़ी हो जाऊं मैं, इतना हो गया, आगे बढ़े। अब देखते हैं क्या बोल रहे हैं। They possess longitudinal and circular muscle which help in locomotion. तो बात करते हैं लॉन्गिट्यूडनल एंड सर्कुलर मसल की। सपोज ये क्या है? सर्कुलर मसल। ठीक है, ये क्या है? लॉन्गिट्यूडनल मसल। ठीक है, तो देखिए ये क्या है? लॉन्गिट्यूडनल मसल, ये क्या है? सर्कुलर मसल। इसमें लॉन्गिट्यूडनल एंड सर्कुलर मसल दोनों प्रेजेंट होती है। ठीक है, अब देखिए लॉन्गिट्यूडनल मसल्स ये है और सर्कुलर मसल ये है। ठीक है, अब देखिए एक कॉन्ट्रैक्ट करेगी, एक रिलैक्स करेगी। ठीक है, तो देखिए ये कॉन्ट्रैक्ट की, ये रिलैक्स रही। ठीक है, फिर ये कॉन्ट्रैक्ट की, ये रिलैक्स रही। तो ऐसे ऐसे इसमें क्या होता है? कॉन्ट्रैक्शन होता है। इसी की वजह से क्या होता है? लोकोमोशन होता है। तभी तो आपने देखा है ना, जो केचुए होते हैं, अर्थवॉर्म होते हैं, वो कैसे चलते हैं?
ऐसे चलते हैं ना, चलते कि नहीं चलते? ऐसा क्यों चल रहा है? क्योंकि उनकी लॉन्गिट्यूडनल एंड सर्कुलर मसल में क्या है, कोऑर्डिनेशन है, उसमें कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन हो रहा है, जिसकी वजह से उनमें क्या हो रहा है, लोकोमोशन। क्या क्लियर है या नहीं, जल्दी बताइए। तो लोकोमोशन किसके वजह से होता है? लॉन्गिट्यूडनल एंड सर्कुलर मसल्स की वजह से। किसकी वजह से? लॉन्गिट्यूडनल एंड सर्कुलर मसल की वजह से क्या होता है, लोकोमोशन होता है। क्लियर है? अब बात करते हैं aquatic annelids like Nereis possess lateral appendages, ठीक है। नेरिस जो होती है वो क्या होता है, एक्वेटिक annelida है, ठीक है। मतलब नेरिस जो है वो annelida का एक एग्जाम्पल है, phylum annelida का एग्जाम्पल है। इसमें क्या होते हैं, पैर होते हैं, लेटरल पैर होते हैं, ठीक है, अपेंडेजेस होते हैं, जिसे हमने क्या कहा, पैरापोडिया। क्या कहा, पैरापोडिया। तो पैरापोडिया क्या है, सपोज ये नेरिस है, ये क्या है, नेरिस है, ठीक है। तो इस नेरिस में क्या प्रेजेंट होते हैं, ऐसे यहाँ पर क्या प्रेजेंट होते हैं, लेटरल अपेंडेजेस प्रेजेंट होते हैं, जिसे क्या कहते हैं, पैरापोडिया। क्या कहते हैं, पैरापोडिया। क्या क्लियर है, जल्दी बताइए, क्या इतना क्लियर हुआ, जल्दी बताइए क्या इतना क्लियर हुआ? तो समझ में आया पैरापोडिया क्या है, नेरिस के अंदर क्या, मतलब नेरिस क्या रखती है अपने पास, लेटरल अपेंडेजेस होते हैं। जैसे हमारे ये क्या है, ये अपेंडेजेस है, वैसे इनके क्या होते हैं, लेटरल अपेंडेजेस होते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, पैरापोडिया कहते हैं। क्या कहते हैं, पैरापोडिया। अब ये पानी में रह रही है तो ऑब्वियस सी बात है इन पैरापोडिया का काम क्या होगा, स्विमिंग का, ठीक है। तो ये क्या करेगी, स्विमिंग करेगी, ठीक है। किसकी मदद से, पैरापोडिया की मदद से। तो जो नेरिस है पैरापोडिया की मदद से क्या करती है, स्विम करती है। क्या करती है, स्विम करती है, ठीक है, which help in swimming. Okay, आगे बढ़ते हैं। A close circulatory system is present. यहां पर आ गया क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम, याद रखना ये पॉइंट, ठीक है। तो annelida के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम। चलिए फिर बात करते हैं नेफ्रीडिया की, या सिंगुलर में हम इसे नेफ्रीडियम भी कहते हैं। और ये नेफ्रीडिया या नेफ्रीडियम हेल्प करता है किसमें, ऑस्मो रेगुलेशन एंड एक्सक्रीशन में। मतलब ये किसका काम कर रहा है, किडनी का काम। किसका काम करेगा, किडनी का काम। तो नेफ्रीडिया जो है वो क्या है, जल्दी बताइए। ये फंक्शन परफॉर्म करता है एज अ एक्सक्रीटरी सिस्टम, और एक्सक्रीटरी सिस्टम का काम क्या होता है, ऑस्मोरेगुलेशन एंड एक्सक्रीशन। चलिए तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, नेफ्रीडिया ऑस्मोरेगुलेशन एंड एक्सक्रीशन का काम करेगा। चलिए तो जल्दी से पहले स्क्रीनशॉट लीजिए इसका। ओके, क्या स्क्रीनशॉट ले लिया आपने?
अब देखिए neural system consist of paired of ganglia, singular ganglion connected by lateral nerve to a double ventral nerve cord. तो ये पॉइंट याद रखना, इसका जो नर्वस सिस्टम है वो कैसा बना होता है, किसका बना होता है, पेयर्ड ऑफ गैंग्लिया से, और ये किससे कनेक्ट रहती है, lateral nervous to double ventral nerve cord. ठीक है, lateral nerves to a double ventral nerve cord. Clear है? तो यहाँ पर क्या होता है, गैंग्लिया जो होते हैं वो कनेक्टेड होते हैं किससे, लेटरल नर्व से to a double ventral nerve cord. ठीक है, डबल वेंट्रल नर्व कॉर्ड का मतलब नहीं समझ में आया। कॉर्ड का मतलब क्या होता है, नर्व का गुच्छा। ठीक है, मतलब बहुत सारे न्यूरॉन्स जो होते हैं उनका एक गुच्छा बनता है जिसे हम क्या बोलते हैं, नर्व कॉर्ड। इतना क्लियर है। फिर पेयर्ड गैंग्लियन, मैम गैंग्लियन का मतलब क्या होता है, पहले भी समझा दिया था। गैंग्लियन का मतलब होता है, क्या आपको न्यूरॉन का स्ट्रक्चर याद है या नर्व सेल का स्ट्रक्चर याद है, तो उसके दो पार्ट होते हैं, एक होता है सेल बॉडी और दूसरा होता है एक्सॉन। क्लियर है? तो सेल बॉडी वाले पार्ट है ना, बहुत सारे सेल बॉडी का मास इकट्ठा हो जाता है कहाँ, आपके कहाँ पर हो जाता है इकट्ठा, पीएनएस में, ठीक है, या आपके कहाँ पर, सीएनएस में, ठीक है। तो उसे हम क्या बोलते हैं, गैंग्लियन। क्या बोलते हैं, गैंग्लियन। ठीक है, तो यहाँ पर क्या प्रेजेंट होता है, पेयर्ड गैंग्लियन, मतलब दो गैंग्लिया प्रेजेंट होते हैं और connected by lateral nerve to a double ventral nerve cord. क्या इतना क्लियर हुआ? अब नेक्स्ट देखिए, नेरिस आर एक्वेटिक फॉर्म। ठीक है, तो annelida का जो नेरिस फॉर्म है वो क्या है, एक्वेटिक है। ये कैसा होता है, डायोशियस। डायोशियस का मतलब क्या होता है, यहाँ पर मेल नेरिस अलग होती है एंड फीमेल नेरिस अलग होती है। क्या क्लियर है? चलिए, but earthworm and leeches are monoecious, मतलब अर्थवॉर्म और लीच जो है, ब्लड सकिंग लीच है, ये सिंगल बॉडी होती है जिसके अंदर मेल एंड फीमेल दोनों सेक्स ऑर्गन प्रेजेंट होते हैं, और ऐसे एनिमल को हम क्या बोलते हैं, मोनोशियस। ठीक है, अब रिप्रोडक्शन की बात करें तो रिप्रोडक्शन कैसा होगा, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा। क्या होगा, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो आपको यहाँ पर ये इमेज दिख रही है पहली वाली, ये किसकी इमेज है, aquatic annelida that is Nereis. किसकी है ये, नेरिस की। तो ये क्या है, नेरिस है। अब नेरिस में आपको क्या लेटरल अपेंडेजेस दिख रहे हैं, ये है लेटरल अपेंडेजेस। क्या है, लेटरल अपेंडेजेस, जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे हम कहते हैं पैरापोडिया। क्या कहते हैं, पैरापोडिया।
क्या क्लियर है? तो ये क्या है? पैरापोडिया। चलिए अब यहाँ पर देखिए ये क्या है, ये है ब्लड सकिंग लीच। ये क्या है? ब्लड सकिंग लीच। इसे हम, इसका नाम क्या है? हिरुडिनेरिया। क्या नाम है? हिरुडिनेरिया। क्या क्लियर है? तो हिरुडिनेरिया इसका क्या है? नाम है। एंड इसका कॉमन नेम जो है वो क्या हो जाएगा जल्दी बताइए? ब्लड सकिंग लीच। क्या क्लियर है? तो ये क्या है? ब्लड सकिंग लीच है। क्या क्लियर है? देखा है यहाँ पर लिखा तो है कहीं, वो लिखा है ना, तो ये क्या है? ब्लड सकिंग लीच है और ये क्या है आपका? नेरिस है। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए कि नेरिस जो होती है वो एक्वाटिक फॉर्म है और ये डायोशियस होती है और अर्थवॉर्म एंड लीचेस जो है वो क्या है? मोनोशियस है। क्या है? मोनोशियस है। रिप्रोडक्शन जो है वो कैसा होगा? सेक्सुअल मोड होगा। क्या होगा इसका? सेक्सुअल मोड होगा। तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए पहले इसका। ओके, स्क्रीनशॉट ले लिया, आगे बढ़े। अब देखिए चलते हैं जनरल फीचर्स की तरफ। तो जनरल फीचर्स में हम पहला पॉइंट है इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन में हम क्या कवर करेंगे? annelida. annelida में एन्युलस का मतलब होता है, इसका मतलब क्या है कि annelida जो शब्द है उसका ओरिजिन क्या है? लैटिन ओरिजिन है। क्या है? लैटिन ओरिजिन है, ठीक है। और annelida का मतलब कहाँ से आया है? एन्युलस से। कहाँ से आया है? एन्युलस से। तो एन्युलस का मतलब क्या होता है? लिटिल रिंग। क्या होता है? लिटिल रिंग, ठीक है। तो इसकी बॉडी के ऊपर क्या प्रेजेंट होती है? लिटिल रिंग प्रेजेंट होती है, है ना, इसीलिए इसका नाम क्या रखा गया? annelida, ठीक है। चलिए उसके बाद अगर हैबिटेट की हम बात करें तो हैबिटेट क्या होगा इनका? ये फ्री लिविंग होंगे, ठीक है, ये क्या होंगे? फ्री लिविंग होंगे, एक्वेटिक होंगे, ठीक है, और ये टेरेस्ट्रियल भी होंगे जैसे कि अर्थवॉर्म, और समटाइम्स पैरासिटिक, समटाइम पैरासाइट। तो इसका हैबिटेट क्या होगा? फ्री लिविंग होगा, एक्वाटिक मतलब पानी में भी रहते हैं जैसे कि नेरिस, आपने देखा होगा, नेरिस तो पक्का मेरे को लगता है आपने देखा होगा, ठीक है। फिर टेरेस्ट्रियल भी जैसे कि अर्थवॉर्म हो गया, समटाइम्स पैरासाइट, ठीक है, जैसे कि आपकी क्या हो गई? हिरुडिनेरिया, ब्लड सकिंग लीच। क्या क्लियर है? चलिए फिर हम लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो यहाँ पर क्या होता है? Organ system level of organisation.
क्या क्लियर है? उसके बाद बॉडी प्लेन की बात करें तो उसमें क्या होगा? ट्यूब विथ इन ट्यूब। क्या होगा? Tube with in tube. Clear है? मतलब कंप्लीट एलिमेंट्री क्या होगी? कैनाल होगी। ठीक है, चलिए उसके बाद सिमेट्री की बात करें तो यहाँ पर कौन सी सिमेट्री पाई जाती है? बायलेटरल सिमेट्री। क्या पाई जाती है? बायलेटरल सिमेट्री। तो जल्दी से पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए। ओके, ले लिया स्क्रीनशॉट, आगे बढ़े। अब देखते हैं जर्म लेयर। ठीक है, तो यहाँ पर जर्म लेयर प्रेजेंट होती है, बिल्कुल होती है। कितनी होती है? तीन होती है। और इस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं? ट्रिप्लोब्लास्टिक। क्या बोलते हैं? ट्रिप्लोब्लास्टिक। मतलब तीनों जर्म लेयर यहाँ पर प्रेजेंट होगी। कौन कौन सी, जल्दी बताइए कौन सी होगी? डायरेक्ट लिखते हैं एंडोडर्म, मीजोडर्म एंड, पहले एक्टो कर दें बाहर की एक्टोडर्म, फिर एंडोडर्म और सबसे अंदर वाली, तो पहले सबसे आउटर वाली एक्टो, मिडिल वाली मीजो एंड इनर वाली एंडोडर्म। क्या क्लियर है? फिर हम सीलोम की बात करें तो ये क्या होते हैं? ट्रू सीलोमेट होते हैं। क्या होते हैं? ट्रू सीलोमेट, मतलब यहाँ पर क्या पाया जाएगा? सीलोम पाया जाएगा। तो ये कैसे होते हैं? सीलोमेट। ठीक है, अब सीलोमेट में भी ये कौन से सीलोमेट होते हैं? साइजोसीलोमेट या एंटेरोसीलोमेट? तो ये होते हैं साइजोसीलोमेट। ठीक है, मतलब यहाँ पर इसकी मीजोडर्म इसको क्या करती है? कवर करती है। ठीक है, तो ये क्या है? साइजो सीलोमेट, मतलब है तो सीलोमेट बट क्या है, थोड़े से कम डेवलप वाले सीलोमेट्स हैं ये। ठीक है, चलिए अब स्पेशल पॉइंट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर पहला पॉइंट क्या हो जाएगा, जल्दी बताइए। पहला पॉइंट क्या होगा? किसके एक्वाटिक फॉर्म में क्या पाई जाती है, जल्दी बताइए। लेटरल अपेंडेजेस पाए जाते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं? पैरापोडिया कहते हैं। क्या बोलते हैं? पैरापोडिया। और इसकी बॉडी जो है मेटामेरिकली सेगमेंटेड होती है, मतलब इसमें क्या प्रेजेंट होते हैं? सेगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, तो सेगमेंट्स और मेटामर्स, सेगमेंट्स और मेटामर्स प्रेजेंट। ठीक है, यहाँ पर क्या प्रेजेंट होते हैं? सेगमेंट्स और मेटामर्स प्रेजेंट होते हैं। दूसरा, ठीक है, नेरिस, नेरिस पजेस लेटरल अपेंडेजेस, जिसे हम क्या बोलते हैं? जिसे हम कहते हैं पैरापोडिया, जिसे हम क्या कहते हैं? पैरापोडिया। क्या क्लियर है? उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट क्या हो जाएगा आपका? नेक्स्ट पॉइंट हो जाएगा कि यहाँ पर कौन से नेफ्रीडिया प्रेजेंट होता है। क्या प्रेजेंट होता है? नेफ्रीडिया प्रेजेंट होता है, जो कि हेल्प करता है किस में? जल्दी बताइए। जो कि हेल्प करता है ऑस्मोरेगुलेशन एंड एक्सक्रीशन में। किसमें? ऑस्मोरेगुलेशन एंड एक्सक्रीशन में। क्या क्लियर है? जल्दी बताइए, क्या क्लियर है? तो ये किसमें हेल्प करेगा? ऑस्मोरेगुलेशन एंड एक्सक्रीशन में। फिर हम बात करें डाइजेस्टिव सिस्टम की, तो यहाँ पर क्या होगा? कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम होगा। क्या होगा? कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम, है ना। कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम मतलब कंप्लीट एलिमेंट्री कैनाल। क्या क्लियर है? तो यहाँ पर क्या होगी? कंप्लीट एलिमेंट्री कैनाल। ठीक है, चलिए तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए, जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए। ले लिए स्क्रीनशॉट, बढ़े आगे। चलिए तो यहाँ पर क्या होता है? कंप्लीट एलिमेंट्री कैनाल होती है। अगर मैं आपसे एक और बात पूछूं, हम पहले से ये देख रहे थे कि जो डाइजेशन है वो एक्स्ट्रा सेल्यूलर है या इंट्रा सेल्यूलर है, तो अब जो डाइजेशन होगा है ना वो क्या होगा? एक्स्ट्रा सेल्यूलर होगा। ठीक है, तो अगर ये पॉइंट भी अगर आपको याद रखना है तो आप क्या रख सकते हो? एक्स्ट्रा सेल्यूलर डाइजेशन, है ना, और होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन। क्या होगा? होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन मतलब हेटेरोट्रॉफिक होते हैं। ये क्या होते हैं? हेटेरोट्रॉफिक, है ना। चलिए, तो होलोजोइक हो गया, एक्स्ट्रा सेल्यूलर डाइजेशन हो गया, कंप्लीट एलिमेंट्री कैनाल हो गई। तो ये सारे पॉइंट हो गए, हम आगे बढ़े।
चलिए तो अब देखते हैं रेस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में। तो यहाँ पर रेस्पिरेटरी सिस्टम जो है वो क्या हो सकता है? गिल्स, ठीक है। तो जो एक्वेटिक एनिलीड्स हैं जैसे कि नेरिस हो गया, ठीक है, तो इनमें रेस्पिरेशन किसके थ्रू होती है? गिल्स के थ्रू, ठीक है। अब कुछ ऐसे टेरेस्ट्रियल है जिसमें क्या है, क्यूटेनियस रेस्पिरेशन होती है। क्या होती है? Cutaneous respiration. अब क्यूटेनियस रेस्पिरेशन का मतलब क्या होता है? स्किन के थ्रू ये क्या करते हैं, रेस्पायर करते हैं। जैसे कि कौन हो गया आपका, क्या एग्जाम्पल हो जाएगा, अर्थवॉर्म। क्या हो जाएगा? अर्थवॉर्म और लीच, ठीक है, अर्थवॉर्म और लीच, ठीक है। तो ये क्या हो जाएंगे आपके, इन्होंने क्या किया है, क्यूटेनियस रेस्पिरेशन किया है। क्या क्लियर है? अब बात करें एरोबिक रेस्पिरेशन होती है या एनएरोबिक रेस्पिरेशन होती है, तो यहां पर क्या होगी, एरोबिक रेस्पिरेशन। क्या होगी मैम? यहाँ पर पैरासाइट है तो एनारोबिक रेस्पिरेशन होना चाहिए, बट ब्लड सकिंग लीच जो होती है वो क्या होती है, एक्टोपैरासाइट होती है, वो बॉडी पर बाहर प्रेजेंट होती है, तो वह एनवायरनमेंट से तो ऑक्सीजन ले ही सकती है। क्लियर है? तो क्या है, एरोबिक रेस्पिरेशन। क्लियर है? उसके बाद सर्कुलेटरी सिस्टम की अगर हम बात करें तो यहां पर प्रेजेंट होता है क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम। क्या होता है? क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम। क्या इतना क्लियर है? तो यहां पर क्या प्रेजेंट होता है, closed circulatory system. Excretory system की बात करें तो यहां पर प्रेजेंट होती है नेफ्रीडिया। क्या प्रेजेंट होता है? नेफ्रीडिया, जो कि किसमें हेल्प करता है, जल्दी बताइए। ये हेल्प करता है osmoregulation and osmoregulation and excretion and excretion. क्या क्लियर है? जल्दी बताइए, क्या इतना क्लियर हुआ? तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए। मतलब यहाँ पर क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम है तो यहाँ पर हार्ट भी होगा और वेसल्स भी होगी। क्या क्लियर है या नहीं, जल्दी बताइए। तो हार्ट भी होगा एंड वेसल्स भी होगी। चलिए तो आगे बढ़े अब। तो अब देखिए नर्वस सिस्टम। चलिए तो नर्वस सिस्टम देखिए, यहाँ पर क्या होता है, पेयर्ड गैंग्लिया होते हैं। क्या होते हैं? Paired ganglia. चलिए तो पेयर्ड गैंग्लिया क्या होते हैं? पेयर्ड गैंग्लिया होते हैं, और ये पेयर्ड गैंग्लिया जो है connected, connected by lateral Nerve cord, nerve cord to the double ventral nerve cord. अब ये क्या बोल दिया इतना, है ना, इंग्लिश में और साइंस में समझ नहीं आया मैम, चलो मैं समझाती हूँ। पेयर्ड गैंग्लिया का मतलब क्या होता है? मास ऑफ सेल बॉडी, ठीक है, उसे हम क्या बोलते हैं? गैंग्लिया। तो यहाँ पर जो गैंग्लिया है वो क्या है? मास ऑफ सेल बॉडी है। जैसे कि हमने अभी एस्केलमिन्थ्स में देखा था लास्ट वीडियो में, तो हमने क्या देखा था कि ऐसा कुछ स्ट्रक्चर था, इस टाइप का कुछ स्ट्रक्चर था, ठीक है। अरे इसको क्या हो गया, इसने कमर टेढ़ी क्यों कर ली? ठीक है, तो यहाँ पर आपको मैंने दिखाया था वहां कि ऐसा कुछ स्ट्रक्चर प्रेजेंट था जिसे मैं बोल रही थी गैंग्लिया। तो यहाँ पर ये देखिए, ये क्या है? मास है किसका? सेल बॉडी का। सेल बॉडी क्या होता है मैम, नहीं समझ में आया। तो देखिए, क्या आपको थोड़ा बहुत याद है नर्व सेल के बारे में? ठीक है, तो वहां पर इस तरीके का स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता था जिसे हम क्या कहते थे, जल्दी बताइए, एक्सॉन। क्या बोलते थे? एक्सॉन। ये हिलॉक था, एक्सॉन हिलॉक, और इस तरीके का कुछ स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता था। क्या आपको याद है? क्या आपको कुछ याद है? बचपन की याद आ रही है या नहीं आ रही? हाँ, तो ये बचपन की याद मैं ताज़ा कर रही हूँ आपकी। फिर यहाँ पर ऐसे क्या होते थे, जल्दी बताइए, ऐसे लोब्स बने रहते थे, ठीक है, जिसे हम सिनेप्टिक नोब्स कहते थे। तो ये वाला जो पार्ट है इसे हम सेल बॉडी कहते हैं। ये इतना वाला पार्ट जो है इसे हम सेल बॉडी कहते हैं। क्या बोलते हैं? सेल बॉडी या साइटोन। क्या बोलते हैं? सेल बॉडी या साइटोन। तो इसका मास जो होता है उसे हम गैंग्लिया कहते हैं। क्या बोलते हैं? गैंग्लिया। तो ऐसा दो मास दिख रहा है, ये देखिए एक ये मास है और एक ये मास है, ठीक है। तो ये क्या है? पेयर्ड ऑफ गैंग्लिया। क्या है? पेयर्ड ऑफ गैंग्लिया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर क्या बोल रहा है, देखिए लेटरल नर्व कॉर्ड। लेटरल का मतलब साइड में है ना, तो ये मेरा क्या है? लेटरल साइड है, है ना। तो ऐसे यहाँ पर क्या होती है, कॉर्ड का मतलब क्या होता है, जल्दी बताइए। कॉर्ड का मतलब होता है गुच्छा। क्या होता है? कॉर्ड का मतलब क्या होता है? गुच्छा। तो यहाँ नर्व कॉर्ड का क्या है? गुच्छा है। और ये कैसे अरेंज है? लेटरली अरेंज है। कैसे अरेंज है? लेटरली अरेंज है। तो ये नर्व कॉर्ड्स है, ठीक है। ये यहाँ पर मैं ऐसा स्ट्रक्चर बना दे रही हूँ, ये दिख रहा है आपको, तो ये क्या है, नर्व कॉर्ड्स, जो कि कैसे है, लेटरली है, ठीक है। क्या बोल रहे हैं, double to the double ventral nerve cord. तो वेंट्रल मतलब ये वाला पार्ट, ठीक है। तो ये जो है कौन, annelida, इनका वेंट्रल वाला मतलब नीचे वाला पार्ट जो है, ये जो लेटरल नर्व कॉर्ड है वो किससे कनेक्टेड है, वेंट्रल नर्व कॉर्ड से। क्लियर है। तो वेंट्रल नर्व कॉर्ड कुछ नहीं है, वेंट्रल नर्व कॉर्ड मतलब इस साइड है ना, ये वाली जो बॉडी होती है जो कि जमीन से इसके कांटेक्ट में रहती है उस साइड प्रेजेंट होता है। क्या क्लियर है, जल्दी बताइए। तो आगे बढ़े, ये हटा दूं अब, ये वैसे आपके इसमें इतना है नहीं ना, समझाने के लिए बता दिया मैंने। चलिए तो आगे देखते हैं, रिप्रोडक्शन की बात कर लें जरा। तो रिप्रोडक्शन में हम क्या-क्या पॉइंट देखेंगे जल्दी बताइए कि इसमें मोनोशियस कंडीशन भी होती है, डायोशियस कंडीशन भी होती है। मोनोशियस कंडीशन का मतलब क्या है कि एक ही बॉडी में मेल सेक्स ऑर्गन भी प्रेजेंट होते हैं एंड फीमेल सेक्स ऑर्गन भी प्रेजेंट होते हैं, जैसे कि अर्थवॉर्म और हिरुडिनेरिया, जिसे हम ब्लड सकिंग लीच कहते हैं। क्या क्लियर है? तो ये दोनों क्या है, मोनोशियस कंडीशन, मतलब अर्थवॉर्म के अंदर है ना, ऐसा नहीं है कि फीमेल बॉडी अलग है मेल बॉडी अलग है। अर्थवॉर्म में, अ, मेल सेक्स ऑर्गन भी प्रेजेंट होंगे सेम बॉडी में और फीमेल सेक्स ऑर्गन भी प्रेजेंट होंगे सेम बॉडी में, इसलिए हम उसे क्या बोलते हैं, बाइसेक्सुअल या मोनोशियस। क्या क्लियर है? वहीं पर हम बात करें एक्वेटिक annelida की, जो कि है नेरिस, जिसका मैंने आपको लास्ट अभी डायग्राम दिखाया था, उसमें क्या होता है, डायोशियस कंडीशन प्रेजेंट होती है। क्या होती है, डायोशियस कंडीशन, मतलब उसकी मेल बॉडी अलग होती है एंड फीमेल बॉडी अलग होती है। क्या क्लियर है? चलिए तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की। तो अगर आपसे पूछ लिया जाए कि जो annelida हैं वो कैसे रिप्रोड्यूस करते हैं, इसका मोड क्या है, तो आप क्या बोलोगे, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। फिर दूसरा पॉइंट मोनोशियस, है ना, कौन से ऐसे एनिलिड्स है जो कि क्या है, मोनोशियस है, ठीक है। तो हम बात करते हैं एक्वाटिक एनिलिड की, ठीक है, जो कि है नेरिस, जो कि क्या है, नेरिस, ठीक है। और ये कैसा है जल्दी बताइए, ये होता है मोनोशियस या डायोशियस, ये है डायोशियस। डायोशियस का मतलब क्या हो गया, डाई का मतलब टू होता है, मतलब इनमें दो बॉडी प्रेजेंट होती है, एक मेल बॉडी एंड एक फीमेल बॉडी। क्या क्लियर है? वहीं पर हम बात करें किसकी, जल्दी बताइए, वहीं पर हम बात करें अर्थवॉर्म, एंड किसकी जल्दी बताइए, एंड लीच, ठीक है। तो इसमें कौन सी कंडीशन पाई जाती है? इसमें पाई जाती है, जल्दी बताइए, मोनोशियस कंडीशन। कौन सी? मोनोशियस, मतलब एक ही बॉडी के अंदर क्या प्रेजेंट होती है? मेल सेक्स ऑर्गन भी प्रेजेंट होता है एंड फीमेल सेक्स ऑर्गन भी प्रेजेंट होता है। अब बात आती है डेवलपमेंट की, ठीक है। क्या इनमें डायरेक्ट डेवलपमेंट होता है, मतलब डायरेक्ट एडल्ट फॉर्म बनता है, या इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है, मतलब पहले लार्वा बनेगा फिर एडल्ट फॉर्म बनेगा, कौन सा इसमें डेवलपमेंट होता है? तो इसमें दोनों प्रकार के डेवलपमेंट होते हैं, डायरेक्ट डेवलपमेंट भी होता है एंड इनडायरेक्ट डेवलपमेंट भी होता है, ठीक है। तो इनडायरेक्ट डेवलपमेंट किसमें होता है मैम? चलो बता रही हूँ। इनडायरेक्ट डेवलपमेंट जो है, कौन सा इनडायरेक्ट डेवलपमेंट, मतलब इसमें क्या होगा? लार्वा प्रेजेंट होगा। क्या प्रेजेंट होगा? लार्वा प्रेजेंट होगा। क्या मैंने सही बोला और आपने सही सुना? लार्वा प्रेजेंट। और ऐसा किसमें देखने को मिलेगा आपको, जल्दी बताइए। ऐसा देखने को मिलेगा आपको नेरिस में। किसमें? नेरिस में। क्या क्लियर है? वहीं पर हम बात करें किसकी, वहीं पर अगर हम बात करते हैं किसकी, डायरेक्ट डेवलपमेंट की। किसकी? डायरेक्ट डेवलपमेंट की। तो डायरेक्ट डेवलपमेंट आपको किसमें देखने को मिलेगा? आपको ये मिलेगा आपके अर्थवॉर्म में। किसमें? अर्थवॉर्म में, ठीक है, अर्थवॉर्म और लीच, ठीक है। चलो तो यहां पर हम बात करते हैं अर्थवॉर्म, किसकी बात करते हैं? अर्थवॉर्म की, ठीक है। तो अर्थवॉर्म में क्या मिलेगा आपको? डायरेक्ट डेवलपमेंट, ठीक है। मतलब यहां पर क्या मिले बनेगा? डायरेक्ट एडल्ट फॉर्म बनेगा, कोई लार्वा नहीं बनेगा। क्या क्लियर हुआ इतना? जल्दी बताइए। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए। ओके चलिए आगे बढ़े। अब देखिए एग्जाम्पल जो है पहला, अब तो मैम पता चल गया कि नेरिस क्या होता है, क्या पता चल गया जल्दी बताइए। तो ये क्या है? नेरिस है। क्या है? नेरिस, ठीक है। आपने देखा होगा पानी में से, है ना, देखा है। चलिए तो ये क्या है? नेरिस है। ये क्या है आपका? फार्मर फ्रेंड, जल्दी बताइए, फार्मर फ्रेंड। इसे फार्मर फ्रेंड क्यों बोलते हैं? बचपन में पढ़ा होगा कि अर्थवॉर्म क्या होता है, फार्मर्स फ्रेंड होता है। क्यों होता है फार्मर्स फ्रेंड? क्योंकि ये जो सॉइल है उसकी फर्टिलिटी को इंक्रीज कर देता है, ठीक है। जो सॉइल है उसे पोरस बना देता है, क्लियर है। तो ये इसलिए क्या कहा जाता है इसे? फार्मर्स फ्रेंड। क्लियर है? जल्दी बताइए। ये देखिए क्या आपको दिख रही है, ये है एक्टोपैरासाइट। क्या है? एक्टोपैरासाइट। देखिए स्किन के ऊपर चिपकी है, चिपकी है कि नहीं? किसके थ्रू? सकर के थ्रू। किसके थ्रू? सकर के थ्रू। इसे हम कहते हैं ब्लड सकिंग लीच या हिरुडिनेरिया। क्या कहते हैं? ब्लड सकिंग लीच या हिरुडिनेरिया। तो हिरुडिनेरिया इसका साइंटिफिक नेम है एंड ब्लड सकिंग लीच इसका कॉमन नेम है। क्लियर है? चलिए, तो ये क्या करता है? मैम हमने तो ऐसा कभी नहीं देखा है। कोई बात नहीं, आज वीडियो सर्च करना मिल जाएगा, ठीक है। एक वीडियो भी डली है शायद, मैंने जहां तक देखी है, तो एक फीमेल के फेस पे काफ़ी ज़्यादा क्लॉट्स बन गए थे, है ना, बहुत ज़्यादा क्लॉट्स दिख रहे थे उसके फेस पे, गंदा जो ब्लड है वो इकट्ठा हो गया था, एक्यूमुलेट हो गया था। तो उसने क्या कराई, ये लीच थेरेपी कराई। तो लीच क्या कर रही थी, उन जो क्लॉट्स है उनको बर्स्ट कर रही थी और वो गंदा खून जो है उसे सक कर ले रही थी। क्लियर है? ठीक है, तो ये लीच थेरेपी यूज की जाती है। क्लियर है? चलिए, तो ये आपके क्या हो गए, एग्जाम्पल हो गए annelida के। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अपनी आंखों में बसा लीजिए इनको। हाँ, फोन के साथ आंखों में भी बसाना है, बार बार आप फोन को थोड़ी ना देखोगे। चलिए, तो thank you so much. Video अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर तो ऑलरेडी फॉलो कर रहे होंगे, ऐसा मैं सोच रही हूँ। अगर नहीं कर रहे तो जल्दी फटाफट पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए, जिससे सारे के सारे अपडेट्स आपको टाइम पर मिल सके, सारी नोटिफिकेशन आपको टाइम पर आएगी, तो सारी वीडियोज आप टाइम पर देख सकेंगे एंड आपका बैकलॉग होगा जीरो। इसके अलावा आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारे पेज पर एंड ऑफिशियल वेबसाइट पर, that is www.magnetbrains.com। इसके अलावा आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर, जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp. आप अवेल कर सकते हैं E-Notes एंड E-book की फैसिलिटी, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। तो चलते हैं हमारे टॉप कोर्सेज की तरफ। ये है हमारे टॉप कोर्सेज जो कि आपको Hindi medium channel and English medium channel दोनों पर मिलेंगे। दोनों पर सेपरेट टीचर्स पढ़ाते हैं। इंग्लिश मीडियम चैनल पर इंग्लिश के टीचर्स पढ़ाते हैं, हिंदी मीडियम चैनल पर हिंदी के टीचर्स पढ़ाते हैं। बात आते हैं कि कौन कौन से कोर्सेज अवेलेबल है, तो यहाँ पर आपको अवेलेबल है CBSE बोर्ड। CBSE बोर्ड के साथ आपको स्टेट बोर्ड्स की तैयारी भी कराई जाती है, जैसे कि Delhi board, Bihar board, UP board, MP board and Rajasthan board. इसके साथ ही Vedic maths, crash course and spoken English, ये सारे के सारे कोर्सेस आपको हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ 100% फ्री में मिलते हैं। जी हाँ, आपने सही सुना और मैंने सही कहा, ये सारे कोर्सेस आपको फ्री में मिलेंगे। मतलब Magnet Brains प्रोवाइड कराता है अनपेड सब्सक्रिप्शन। अब आपको शिक्षा लेने के लिए पैसा देने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। तो जुड़े रहिए मुझसे एंड Magnet Brains से। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.